हेलो फ्रेंड, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। और आज इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं बिहार CHO का फॉर्म कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहली बात, मैं इसका नोटिफिकेशन का मैं वीडियो बना ही दिया था, तो आपको पता नहीं होगा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं, या आई बटन पर आपको दिख रहा होगा, वहाँ पर भी चेक कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में सिर्फ बात करने वाले हैं अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, वहाँ पर जाइएगा, ये पेज ओपन होगा जहाँ पर आप देख रहे हैं अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको इस पर क्लिक here पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने ये पेज ओपन होगा, जहाँ पे आपको अपना पहला नाम भरना होगा, आपका अपना मिडिल नेम और फिर अपना लास्ट नेम। जैसे आपका बच्चे का नाम है किसी का राम कुमार, तो राम उसका फर्स्ट नेम होगा, कुमार उसका लास्ट नेम होगा। अगर इसी बच्चे का नाम है राम कुमार सिंह, तो Ram first name, Kumar middle name और सिंह उसका लास्ट नेम हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा तो पोस्ट अप्लाई का ऑप्शन देखने को पूछा कि पोस्ट किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है, तो यहाँ पे आपका ऑटोमेटिक सिलेक्शन रहेगा CHO। उसके बाद आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन पूछेगा, तो जो भी आपका इस कैटेगरी के अंदर जो भी आपका क्वालिफिकेशन होगा आपको वो सिलेक्शन कर लेना है। जैसे बीएससी नर्सिंग हो गया, बी पोस्ट बेसिक नर्सिंग हो गया, जीएनएम हो गया, बीएससी नर्सिंग हो गया, जहाँ पे आपने सीसीएच के अंदर कोई काम किया वो पूछा जाएगा, और पीबीएससी पूछेगा तो आपने कम्युनिटी हेल्थ के अंदर काम किया वो आपको पूछा जाएगा। तो जो भी आपका जो कैटेगरी होगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपका नर्सिंग काउंसिल के बारे में पूछेगा, जहाँ से आपने नर्सिंग काउंसिल कंप्लीट किया है, क्या वो रजिस्टर है कि नहीं है। रजिस्टर होना जरूरी है, अगर नो पे क्लिक करेंगे तो आपका ये नहीं फॉर्म भराएगा। उसके बाद आपको यस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखेंगे तो पूछेगा, तीन ऑप्शन आपको दिखेगा, जहाँ पे पूछेगा कि नर्सिंग आपका कहाँ से किया हुआ है, बिहार का है, इंडियन का है या किसी अदर स्टेट का किया हुआ है। तो मेरे पास इंडियन नर्सिंग काउंसिल का, तो मैं इंडियन नर्सिंग काउंसिल पे क्लिक किया। आपके पास जो भी होगा आपको वो सर्टिफिकेट में आपका दिख जाएगा। उसके बाद आपका यहाँ पे काउंसिल नंबर जो है आपको ये भरना है, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर जो कि सर्टिफिकेट में लिखा रहेगा। उसके बाद इंडियन सिटीजन आपको यस पे क्लिक करना है, फिर बिहार का सिटीजन आप हैं कि नहीं है आपको उस पर क्लिक करना है। यस और नो आपके ऊपर डिपेंड है। अगर यस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको आपका कैटेगरी पूछेगा कि आप किस कैटेगरी से आते हैं। अगर आप नो पे सिलेक्ट कीजिएगा तो आप ऑटोमेटिक जनरल कैटेगरी में चला जाइएगा। तो यहाँ पे यस और नो का ऑप्शन आपको देना है, आपको सिलेक्शन कर लीजिएगा। उसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ पूछेगा तो आपको ना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे भर देना है। उसके बाद यहाँ पे जेंडर पूछेगा, मेल फीमेल जो है आपको सिलेक्शन करना है। यहाँ ऑटोमेटिक आपका एज कैलकुलेट हो जाएगा। उसके बाद विकलांग के बारे में पूछ रहा है कि चालीस परसेंट से ज़्यादा विकलांगता है कि नहीं है। अगर है तो यस क्लिक कीजिए, नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे। अगर यस पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने पूछेगा कि फिजिकल डिसेबिलिटी कौन सा कैटेगरी का आपका आता है। तो चार कैटेगरी में आपका जो भी होगा आपको सिलेक्शन करना है। फिर परसेंटेज बताना है कि कितना परसेंटेज है। अगर आप विकलांग नहीं आता तो नो पे क्लिक करना है, आपको नीचे की ओर आना है। जहाँ पे फ्रीडम फाइटर के बारे में पूछ रहा है कि आप रिजर्वेशन लेना चाहते हैं फ्रीडम फाइटर के तौर पर, अगर आपका है तो यस पे क्लिक कीजिएगा, नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका ईमेल आईडी, अपना मोबाइल नंबर और यहाँ पे कैप्चा भरने के बाद यहाँ नीचे सेवन कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। आपको सेवन कंटिन्यू पे क्लिक करना है और ऊपर देखेंगे ओके का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। फिर आपको ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आपका यहाँ पे आपका पहला स्टेज यहाँ पे कंप्लीट होगा, जहाँ पे आपका स्टेज वन कंप्लीट हो जाएगा और आपका एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा और आपका जो डेट ऑफ बर्थ होगा वो पासवर्ड होगा। अब आपको क्या करना है, लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने अब ये पेज ओपन होगा, जहाँ पे आपका एप्लीकेशन नंबर भर के और डेट ऑफ बर्थ भर के लॉगिन करना होगा। लॉगिन पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपका जो बेसिक डिटेल आपने पहले भरा था वो आपको दिखेगा। अब यहाँ पे आपका पापा का नाम, आपकी मम्मी का नाम, यहाँ पे अपने पापा का नाम आपको भरना है जैसे मैट्रिक में होगा उसी प्रकार से अपने मम्मी का नाम भरना है। आधार कार्ड नंबर देना कोई ज़रूरत नहीं है, पर आपको आधार कार्ड आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपको लेके जाना पड़ेगा। उसके बाद आपको ना मैरिड अनमैरिड के बारे में यहाँ बताना है तो लिख दीजिएगा। उसके बाद आपका ना एड्रेस अपना भर दीजिएगा, जहाँ पे पहला एड्रेस लाइन वन दिखा है, जहाँ आप अपना गांव का नाम दे सकते हैं या शहर का नाम दे सकते हैं। दूसरे में अपना पोस्ट ऑफिस का नाम दे दीजिए, तीसरे में आप थाना का नाम दे दीजिए। उसके बाद अपना स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड भरने के बाद यहाँ पे देखेंगे आपको यहाँ पे कैप्च, यहाँ पे टिक मारने का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। अगर आपका परमानेंट एड्रेस अगर करस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो आपको इस पर क्लिक कर देना है, अगर अलग है तो आपको फिर से नीचे को भरना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछेगा आपका, तो आपने कहाँ से मैट्रिक पास किया है उसके बारे में पूछ रहा है, कौन बोर्ड से पास किया वो लिखना है। उसमें फिर ऑल सब्जेक्ट का लिख देना है और उसके बाद 2015 जो भी आप पास किए हैं जिस साल में वो आपको लिख देना है। फिर आपका कितना नंबर आपको आया है, मैक्सिमम मार्क्स कितना का था, कितना आया वो लिखने के बाद कितना परसेंटेज आएगा ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। उसके बाद बीएससी नर्सिंग के बारे में पूछेगा, जो भी आप नर्सिंग या पोस्ट बेसिक नर्सिंग का जो फॉर्म है आपका जो होगा डिग्री वो लिख देना है, कौन से बोर्ड से पास किए हैं। आपका स्पेशलाइजेशन अगर नहीं पता चल रहा तो आप उसे छोड़ सकते हैं, ब्लैंक खाली रख सकते हैं। उसके बाद आपको ईयर ऑफ पासिंग लिखना, कब पास किए हैं, कितना मार्क्स का था टोटल और कितना आया है। ध्यान रखिएगा अगर आपके पास पहला सेमेस्टर दूसरा सेमेस्टर का मार्कशीट रहेगा तो आपको दोनों का टोटल नंबर जोड़कर आपको फिर यहाँ पे लिखना होगा। तो यहाँ पे दोनों का जोड़कर आपको यहाँ टोटल देना है, कितना था कितना आया है, और परसेंटेज आपका ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। उसके बाद नीचे को आएंगे तो यहाँ पे डिक्लेरेशन का साइन दिखेगा, वो क्लिक करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर फिर आपको क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद फोटो और साइन आपको अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। तो फोटो के यहाँ पे देख लीजिए आपका फोटो कितना साइज होना चाहिए, 100 से 200 के बी के बीच का होना चाहिए, एक साइज यहाँ बताया गया। उसी प्रकार से साइन के बारे में पूछा बताया गया है 100 से 200 के बी के बीच का होना चाहिए, तो आपको साइन भी अपलोड कर देना है। और तीसरा जो है डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करना है, जो आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होगा, जो आपका पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए, आपको पीडीएफ फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लेना है। यानी जो आपका नर्सिंग काउंसिल का जो रजिस्ट्रेशन नंबर सर्टिफिकेट होगा वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। मार्कशीट अपलोड नहीं करना है, ध्यान रखिएगा, जिसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जहाँ पे लिखा होगा वही आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। तो यहाँ पे तीनों डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद फिर आपको तीन चीज़ अपलोड करने के बाद फिर आपको यहाँ पर एक बार वेरीफाई कर लेना कि आपने जितना डिटेल भरा वो सब कुछ यहाँ पर सही अपलोड हुआ है कि नहीं हुआ है। उसके बाद आपने जो फाइल अपलोड किया वो भी आप एक बार सही से चेक कर लीजिएगा कि जो आपने अपलोड किया फाइल वो सही के सही है कि नहीं, क्योंकि बाद में गलती होता था फिर आपको कमेंट करके पूछते हैं कि कैसे सही करना है, तो अगर सोल्यूशन उसका नहीं रहेगा तो मैं कैसे बताऊँगा। उसके बाद यहाँ पर सब कुछ करने के बाद आपको सेवन कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेवन कंटिन्यू पे क्लिक करते ही अब आपको यहाँ पे पेमेंट के लिए बोला जाएगा। अब यहाँ पे पेमेंट करने के लिए आपको बोला जा रहा है, तो आप यहाँ देख सकते हैं नीचे की ओर आइएगा तो आपको यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन देखने को मिल रहा है डिक्लेरेशन का, आपको इस डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है और यहाँ अगर का फॉर्म कुछ गलती अभी भी दिख रहा है तो आपको एडिट पे क्लिक कर देना है। अगर सब कुछ सही है तो आपको कंटिन्यू टू पेमेंट पे क्लिक करना है।
उसके बाद जिस बच्चा का अगर जो यहाँ पे आपको कंटिन्यू पेमेंट पे क्लिक करना है, कंटिन्यू टू पेमेंट पे क्लिक करते ही आपको नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा, जहाँ पे आपको देखिएगा यहाँ पे डिक्लेरेशन का साइन है, आपको उस पर टिक करना है और क्लिक टू पे पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे मुझे पाँच रुपये लग रहा है तो पाँच रुपये मैं यहाँ पे पेड करूँगा। और एस सी एस टी को यहाँ पे अढ़ाई सौ रुपये लगने वाला है और फीमेल को भी अढ़ाई सौ रुपये लगने वाला है, तो उनको भी पेमेंट इसी प्रकार से करना है। उसके बाद यहाँ पे आपका ईमेल आईडी पूछेगा, आपको देना कोई ज़रूरत नहीं है। आपको फिर क्या करना है, सिलेक्ट जो ऑप्शन यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल रहा है कि किस पेमेंट के माध्यम से करना चाहते हैं, क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, रुपए के कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से, यू भीम यूपीआई से, आरटीजीएस से। तो आप जिस भी माध्यम से यहाँ पे पेमेंट करना चाहते हैं आपको वहाँ पे सिलेक्शन करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे डेबिट कार्ड का इस्तेमाल कर रहा हूँ रुपये का, तो मुझे यहाँ पे जाना है। उसके बाद यहाँ पे कार्ड नंबर पूछेगा, तो अब यहाँ पे कार्ड नंबर जो भी आपका होगा वो आपको यहाँ पे भर देना है। जो भी आपका यहाँ पे कार्ड नंबर है वो भरने के बाद यहाँ पे आपका नाम का पूछेगा, तो आपको अपना यहाँ पे नाम भी भर देना है। उसके बाद कब एक्सपायर किया डेट है उसका लिखना है, सीवीवी कितना है वो आपको भरने के बाद पे नाउ पे क्लिक करना है। और पे नाउ पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपके सामने एक ओटीपी आएगा आपके मोबाइल पर और उस ओटीपी को आपके मोबाइल से इसमें डाल देना है और यहाँ पे पेमेंट आपका कंप्लीट हो जाएगा। इस प्रकार से आप प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पे बता देना चाहता हूँ, जो बच्चे फॉर्म में भर रहे हैं तो ध्यान रखना, अगर आपका सिलेक्शन होगा तो आपको एक श्योरिटी बॉन्ड अपलोड करना देना पड़ेगा, जो एक हज़ार रुपया स्टम्प पेपर के ऊपर आपको डेढ़ लाख का तक का यहाँ पे आपको भर के यहाँ पे देना पड़ेगा। जो कि फॉर्मेट जो देख रहे हैं डेट आपका इस प्रकार का बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे डे बाद में लिखा जाएगा कि कब बना है, उस डेट का यहाँ पर आपको लिख देना होगा। जब आप सिलेक्शन होंगे तो आपको ये डेट भरना पड़ेगा और यहाँ पे डेट लिखना पड़ेगा आपका। फिर यहाँ पे नाम रहेगा, फिर अपने पापा का नाम रहेगा और कहाँ रहते हैं, किस जिला में रहते हैं, जो गाँव का नाम यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा। और यहाँ पे लिखा किस जगह पर आपको नौकरी हुआ वो यहाँ पे आपको लिखा रहेगा। उसके बाद यहाँ पे आपका साइन रहेगा, कब आपने इसका साइन किया है, जो भी आपका डिटेल यहाँ पे भरने के लिए फिर मिला जाएगा। फिर आपका साइन बोलेगा, फिर आपका जो सिग्नेचर करने बोलेगा कहाँ पे आपका हुआ है वो आपको यहाँ पे डिटेल डालने के लिए बोला जाएगा। फिर इस प्रकार का मैं अलग से वीडियो बना दूंगा जहाँ पे इसको किस प्रकार से आपको भरना होता है। तो ये रहा इंपॉर्टेंट। और एक इंपॉर्टेंट बात ये भी है, अगर जो बच्चे मैट्रिक में इस बार हैं और वो अगर वो मुस्लिम आते हैं यानी उर्दू का उनको प्रॉब्लम होता है पढ़ने में, तो उसके लिए मैंने एक अलग से यूट्यूब चैनल बना दिया है जहाँ पर मैं उर्दू का क्लास यहाँ पे चलाने वाला हूँ। तो वहाँ पे कुछ मैंने अपलोड भी कर दिया वीडियो को, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं जाके है कि उसका बहुत अच्छा फायदा आपको मिल सकता है एग्जामिनेशन 2022 में जो होने वाला है मैट्रिक का, तो वहाँ पर आप चेक जाके वीडियो को देख सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.